हेलो गाईज, वेलकम बेक तू माई यूट्यूब चैनल, आज हम पढ़ रहे हैं आपका एक इंपोर्टन टोपिक फार्मकलोजी का, वो है आपका कमपेरिजन बीट्विन एंपिसीलीन एंड अमोक्सिसीलीन, ठीक हैं, अमोक्सिसीलीन आपने नाम सुना होगा बहुत बार, ठीक हैं, तो हम इनके बारे में आज एक एंपिसीलीन का नाम सुना होगा, एक अमोक्सिसीलीन का नाम सुना होगा, इनके बीच डिफरेंस कह रहेगा, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक हैं, तो देखिए, जो एंपिसीलीन है, उसको रोज सीलीन भी बोला जाता है और जो amoxicilline है उसको mox बोला जाता है ठीक है ये क्या है देखिए it is a ampicilline के बारे पढ़ते हैं सबसे पहले it is a semi synthetic amino penicilline ठीक है ये क्या है semi synthetic यानि half synthetic है और बाकी थोड़ा हा नेचरल है कैसे देखिए क्योंकि penicilline के अंदर है ये penicilline के अंदर आपने amino group का add करना है और penicilline आपका एक natural antibiotic है जो आपको मिलता है ठीक है उसके बाद इसके बारे में भी यही बात है amoxicilline भी क्या है एक semi synthetic amino penicilline है ठीक है आधा manmade और आधा natural ठीक है क्योंकि penicilline के अंदर आपने क्या करना है amino group को add करना है उसके बाद बताया गया है कि ampicillin एक acid stable drug होती है और जो amoxicillin है वो भी acid stable drug होती है लेकिन ये आपकी incompletely absorb होती है GIT से लेकिन ये आपकी completely absorb हो जाती है ठीक है absorb हो जाती है का मतलब क्या blood के अंदर ये पहुँच जाती है और ये आपकी incompletely रहती है यानि आदी blood में और आदी आपकी intestine में इसलिए जो diarrhea है वो आपको ampicillin लेने के बाद ज़्यादा देखने को मिलता है क्योंकि अब ये आपकी intestine में रह जाएगी तो आपको diarrhea की condition देखने को मिलेगी और ये आपकी completely absorb हो जाती है तो इसलिए diarrhea का जो incidence है diarrhea आपको यहाँ पर थोड़ा कम देखने को मिलेग उसके बाद आपको बताया है next difference कि food decrease the absorption of ampicillin ठीक है अगर आप food के साथ इस दवा को ले रहे हो तो इसके absorption को food क्या कर देता है decrease कर देता है interfere करता है यानि food यहाँ पर अच्छे से absorb नहीं होने देता है ampicillin को और यहाँ पर food बिल्कुल भी absorb absorption की process के अंदर कोई interference नहीं करता ह तो food doesn't decrease the absorption of amoxicillin next हमें बताया गया है कि it reduces the effectiveness of oral contraceptive यह जो दवा है आपकी ampicillin अगर इसके साथ साथ patient oral contraceptive pills भी ले रही है तो क्या हो जाएगा oral contraceptive pills की जो काम या effective रस नहेगी वो क्या हो जाएगी reduce हो जाएगी लेकिन अगर amoxicillin आप ले रहे हो साथ में patient आपका oral contraceptive भी consume कर रहा है तो क्या हो जाएगा उसकी effectiveness के ओपर इनका कोई effect नहीं पड़ेगा यह बिल्कुल भी reduce नहीं करेंगे effectiveness को oral contraceptive की next हमें बताया गया है dose के बारे में ampicillin है जो जो जिसको आप रोग सिलीन के नाम से जानते हो यह आपकी इसकी जो dose है वो रहती है 250 से 500 mg तक यह आपकी available रहती है यानि 200 से लेके 500 mg तक आपको इसकी tablet या injections आपको देखने को मिल सकते हैं और इसकी जो timing रहेगी वो रहेगी QID दिन में चार बार आपको लेनी होती है उसके बाद आपको बताया गया है amoxicillin की जो dose रहेगी वो सेम रहती है 200 से 500 mg लेकिन यह आपने सिर्फ थ्री टाइम से डे लेनी है दिन में तीन बार ही इनको लेना होता है तो यह थे इनकी बीच में major difference की इन completely absorb होती है यह completely यहाँ पे food इंटरफेयर करेगा और यह इंटरफेयर करेंगी oral contraceptives के साथ और dose आपको इहां बताई होई है लेकिन दोनों की दोनों आपकी semi synthetic होती है ठ so thank you guys मिलते नेक्स वीडियो के अंदर नेक्स आपके साथ